हेलो एवर्यवें ड्रजनी चोपला रेस्पीज में आपको बहुत बहुत स्वागत है आज मैं लेकर आएँ आपके लिए मानसों इसपेशल एक बहुत टेस्टी और सिंपल सी रेस्पी जो की हमेश्या की तरह बनाने में बहुत ही आसान होगी बिलकुल सिंपल होगी और टेस 200g babycorns जिनको हमने दो भागों में काट लिया है अगर आपकी babycorns ज्यादा बड़ी है तो इनको चार पीसिज में बी कट कर सकते हैं इसके बद करते हैं आगे के तयारी बेभी कोन को कट करने के बद Weeping साइड में रखने है और इसके बद हमें यहाँ पर लिया है एक शिमला मिर्च और दो प्याज को हमने अच्छी तरह से वाश कर लिया है और इसको सुका लिया है और इसके बद के बीच को निकाल देंगे और उसके लम्बे टुकडों में कट कर लेंगी इसी तरह पियाज को भी छही कर इस तरह से लम्बे लम्बे house कर लेना है पहले पेली पियाज कि हमने दो पार्ट करने हैं और इस तरह से थोड़े ले भड़े उसकी पतले उसको भी लम्बे-लम्बे slices में cut कर लिया है अब हमने करना क्या है कि जो हमने baby cones को cut करके रखा था इन baby cones को हमने boil करना है बहुत ज़ादा boil करना है सिर्फ 1 boil आने देना है gans पर एक पैन रख रखा है पैन में पानी डाला है और इसमें डाला है एक छोटा चमच नमक का, साथ जैसे ही पानी में उवाल आया, हमने इन बेबी कॉंस को इसके अंदर डाल दिया, बिल्कुल एक बॉइल आने देंगे और गैंस की फ्लेम को बंद कर देंगी, बहुत ज़्यादा हमने इसको पकाना नहीं है, गैंस की फ्लेम और इसमें डालेंगे यहाँ पर मैंने चार काशमेरी मिर्च और चार जो तीखी वाली मिर्च होती है, उनको राद एक घंटे के लिए पानी में भीगो के रख दिया था, उसके बाद हमने इन भीगई मिर्चों को मिक्सी के जार में डालना है, साथ में डालना है एक टेस्पूर इसमें नमक डाला है, क्योंकि नमक हमने बॉइल करते हुए भी डाला था तो इसलिए नमक ज्यादा नहीं डालना, जो हमने रेड पेस्ट बना के रखा था, दो चमच हम इसमें रेड पेस्ट की डाल देंगे और इसको आपस में मिक्स कर देंगे, अब इसमें तीन बड़े चमच कॉन फ्लॉर के, और तीन चमच हम इसमें डालेंगे मैदा की, और इन दोनों को अब कॉन के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे, ताकि मिक्स करने में एजी रहे, हमने इसे बहुत ज़ादा मसाले यूज नहीं करने, इसे बिल्कुँ सिंपल तरीके से बना रहे हैं, तो बिल्कु सिंपल चीज़े ही हम घर की यूस करेंगे, इसके बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, यहां पर देखे हमने इसको एक मिक्स कर दिया है, और अब आगे की तैयारी, गैस पर रख रख है हमने खाने में उतनी ही टेस्टी बनती हैं, सिंपल हैं बहुत ही मज़िदार बनती हैं, इनको अच्छी तरह से क्रिस्पी कर लेंगे, क्योंकि हमने इसमें कॉण्फ़र भी डाला है और मैदा भी तो कॉण्फ़र की वज़े से वैसे ही क्रिस्पी हो जाएंगी, और जब आप बच कुछ आपको चिप क्यों ही लग रहे हैं, तो जब ठंडी होंगी तो हमको हातों से अलग कर लेंगे, अब दूसरी कड़ाई में हम लेंगे एक चम्मच ऑईल का, वही यूज़ यूज़ किया है, जिसमें मैंने इन कॉंस को फ्राई किया था, अब इसमें डालेंगी जो बा इस ट्रेम पर हमने गैंस की फ्लेम को हाई रखना है और इनको भी सौटे कर लेंगे, और हाँ फ्रेंड्स यदि आपने अगभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली मेरी हर नई वीडियो को नोटिफिकेश आपको मिल सके, बस जैसे ही हलका सा सौटे हो चाहेंगी, तो इसमें हम डाल देंगी जो हमने टेमाटर को काट की रखा था जिसके बीजों को निकाल लिया था, उसको हम इसमें डाल देंगी, और हमने इनको बहुत ज़्यादा मैशी नहीं करना, बहुत ज़्यादा हमने इस उसको उसको दो बड़ी चमज में जाएंगी टमैटो केचप के और इसके बाद इन सबी को आपस में भून लेंगे इस जो मसाला हमने डाला है न इससे हमने जो रेड चिली सौश टालनी पड़ती है वो नहीं डालनी पड़ेगी यहाँ पर मैंने तीन चमच पानी के डाला है और इसको मिक्स कर दिया है इसके बाद जो हमने बेबी कॉंस को फ्राई करके रखा था उसको इसके साथ मिक्स कर देंगे और इन सभी को तेज गैंस पर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अच्छी जो भी चाइनीज रेस्पी होती है उनको हमें तेज हीट पर ही बनाना होता है तो गैंस की फ्लेम को तेज ही रखेंगे और इन सभी को आपस में मिक्स कर लेंगे उपर से डालेंगे हम खुप सारा हरा धनिया लो जी बन गई हमारी बहुत ही मज़िदार सी टेस्टी सी चाइनीज बेबी कॉन तो आपको मेरी आज की ये रेस्पी कैसी लगी मुझे कॉमेंट में जरूर बताएं यदि आपको मेरी रेस्पी बसंद आती हैं मेरी वीडियो अच्छी लगती हैं इन्हें लाइक जरूर करें और यदि आप मेरी चैनल पर नहीं हों तो सब्सक्राइब के भी बिलकुल ना जाएं तो मिलते हैं इसी तरह की और भी बहुत सारे टेस्टी मज़िदार सी रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ